प्यारे बच्चों नमस्कार। मैंने पढ़ाया था आपको महादेवी वर्मा का गिल्लू। गिल्लू चैप्टर हो चुका है और आज मैं पढ़ूंगा और आपको पढ़ाऊंगा काका कालेलकर का जीवन परिचय। ठीक है, चलिए काका कालेलकर का जीवन परिचय आराम से समझ लीजिए। बहुत ही शॉर्टकट लेकर के आया हूँ, बहुत ही सिंपल सा, ऐसा ही और इतना ही लिख देना आप अपने एग्जाम में, सो बेहतर रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। तो काका कालेलकर का सबसे पहले आप डालेंगे जीवन परिचय। हाँ, और अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से जाकर के आप क्लिक करेंगे तो हमारी वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे और जहां से आपको लिखा दिखाई देगा काका कालेलकर का जीवन परिचय, और ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकेंगे। ठीक है, तो जरूर इसको देखिएगा। जीवन परिचय, फिर हेडिंग डालिएगा तो क्या लिखेंगे, काका कालेलकर का जन्म महाराष्ट्र के सतारा जिले में हुआ था। कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र के सतारा जिले में। महाराष्ट्र के सतारा जिले में 1 दिसंबर 1885 ईस्वी को हुआ था। काका कालेलकर का जन्म कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र के सतारा जिले में 1 दिसंबर को, महाराष्ट्र के सतारा में 1 दिसंबर को 1885 को इनका जन्म हुआ था। काका कालेलकर हिंदी के उन उन्नायक साहित्यकार, उन्नायक का अर्थ क्या होता है? उन्नति करता। काका कालेलकर हिंदी साहित्य के उन उन्नायक साहित्यकारों में से हैं जिन्होंने अहिंदी भाषा क्षेत्र का होकर भी हिंदी सीखकर, न होकर के भी हिंदी सीखकर उसमें लिखना प्रारंभ किया। ठीक है, मतलब यहाँ पे न होकर लिखिए, न होकर के भी। ठीक है, ठीक। तो काका कालेलकर एक ऐसे साहित्यकार थे जो महाराष्ट्र में पैदा हुए, यानी मराठी इनकी भाषा थी, फिर भी अहिंदी, यानी जो इन अहिंदी का अर्थ होता है जो हिंदी में, जिसको हिंदी नहीं आती है, तो अहिंदी भाषा का क्षेत्र का न होकर के भी, ठीक है, सॉरी यहां पे ना हटाइए तभी लिखेंगे। अहिंदी का मतलब होता है हिंदी न, अहिंदी मतलब ना हिंदी, हिंदी का जो नहीं है, जो हिंदी क्षेत्र का नहीं है, तो अहिंदी भाषा क्षेत्र का होकर भी हिंदी सीखकर उसमें लिखना प्रारंभ किया। उन्होंने महाराष्ट्र भाषा के प्रचार कार्य को राष्ट्रीय कार्यक्रम के अंतर्गत माना है। काका कालेलकर ने सबसे पहले हिंदी लिखी और फिर दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार का कार्य प्रारंभ किया। अपनी सूझबूझ, विलक्षणता और व्यापक अध्ययन के कारण उनकी गणना देश के प्रमुख अध्यापकों एवं व्यवस्थापकों में होती है। काका साहब उच्च कोटि के विचारक एवं विद्वान थे। भाषा प्रचार के साथ साथ इन्होंने हिंदी और गुजराती में मौलिक रचनाएं भी की।
कृतियां, काका साहब की कृतियां निम्नलिखित हैं। अब इनकी रचनाएं देखिए, बहुत कायदे से समझिएगा, मेन रचनाएं हैं और यहाँ से आपके आपके जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न आने हैं, यानी 20 ऑब्जेक्टिव हर पेपर में आपको मिलेंगे। मॉडल पेपर नया जारी हो चुका है और मैं मॉडल पेपर दे चुका हूं। 20 ऑब्जेक्टिव आपको मिलेंगे इस वर्ष, इसलिए 20 ऑब्जेक्टिव तैयार करने के लिए इनकी रचनाओं को कायदे से रटना पड़ेगा। जीवन साहित्य, जीवन का काव्य, इन विचारात्मक निबंधों में इनके संत व्यक्तित्व और प्राचीन भारतीय संस्कृति की सुंदर झलक मिलती है। तो निबंध संग्रह इनके दो हैं, दो कौन कौन से याद कर लीजिए, जीवन साहित्य और जीवन का काव्य। ठीक है, दो निबंध हैं, बाकी ये चीज़ें ना आप याद कीजिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये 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 दो चीज़ें आपको लिखना, जीवन का साहित्य, जीवन का काव्य, ये दो निबंध संग्रह हो गए। आत्मचरित्र, ठीक है, आत्मचरित्र यानी आत्मचरित्र का मतलब होता है, आत्मचरित्र उन्होंने लिखा धर्मोदय, जीवन लीला, ठीक है, तो धर्मोदय और जीवन लीला यानी अपने चरित्र का वर्णन, अपने बारे में इन्होंने दो चीजें लिखी, धर्मोदय और जीवन लीला, दो आप याद कर लीजिए और ज़्यादा कुछ इसमें नहीं, ये तो बात हम समझाने के लिए आपको इतना लिख दिए हैं, बाकी आपको धर्मोदय और जीवन लीला आत्मचरित्र के अंतर्गत याद रखना है। इन्होंने यात्रा वृत्तांत भी लिखे हैं, हिमालय प्रवास, काका कालेलकर का कौन सा है, हिमालय प्रवास, लोकमाता यात्रा, उस पार के पड़ोसी आदि। ठीक है, यात्रा उस पार के पड़ोसी, लोकमाता, हिमालय प्रवास, ये इनकी है। देखो लोकमाता और यात्रा उस पार के पड़ोसी, ये इनके तीन याद कर लीजिएगा। बस यात्रा वृत्तांत जरूर याद कीजिएगा क्योंकि ये मेन होते हैं और इम्पॉर्टेंट हैं। हिमालय प्रवास, हिमालय प्रवास, ठीक है, एक हिमालय प्रवास यात्रा व्रत है और लोकमाता है और यात्रा है उस पार के पड़ोसी। संस्मरण देखिए, संस्मरण <clears throat> बापू की झांकियां, इन रचनाओं में महात्मा गांधी के जीवन का चित्रण है। संस्मरण इन्होंने लिखा बापू की झांकियां, तो ये एक याद रखना, बापू की झांकियां, ये संस्मरण का एक याद रखना। किसने लिखा? काका कालेलकर ने लिखा। फिर सर्वोदय साहित्य देखो, इन्होंने सर्वोदय साहित्य में क्या लिखा? सर्वोदय रचना में सर्वोदय से संबंधित विचार हैं। इनकी एक सर्वोदय रचना है, बस सर्वोदय साहित्य में इनकी एक मात्र एक सर्वोदय रचना है, तो सर्वोदय याद रखिएगा बस। तो इनकी कौन कौन सी रचनाएं आप याद रखिएगा? सर्वोदय, बापू की झांकियां, हिमालय प्रवास, लोकमाता यात्रा, उस पार के उस पार के पड़ोसी, धर्मोदय, जीवन लीला, जीवन साहित्य, जीवन का काव्य, इतनी रचनाएं इनकी याद कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए आज बहुत बहुत धन्यवाद है। अब मिलते हैं आपको एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। और डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दे दिया है, डाउनलोड कर लीजिएगा इनका पूरा जीवन परिचय। और तमाम जीवन परिचय हम करवा चुके हैं, काव्य आपका पूरा है, प्लेलिस्ट में आपके सारे लाइन बाय लाइन अर्थात क्रम से प्लेलिस्ट में सब कुछ आपके पार्ट सारे क्रम से मैंने रख दिए हैं, तो आप देखना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका भी हमने दे दिया है।